प्रिछान का प्रेमी जरूर हूँ मैं कोई साइंटिस्ट नहीं हूँ पर लाइफ में एकस्पेरिमेंट जरूर करना हूँ और उससे सीखता भी हूँ मैं मेरे विचार एप्रिहेंशन से नहीं अब्जेर्वेशन से बनती है शिक्षा का महत्व मैंने बच्पन से ही देखा है मेरे माता पिता का मानना था कि ग्यान वो इन्वेस्मेंट है जिसका डिविडेंट यानि मुनाफ़ जीवन के अंत तक मिलता रहता है मैं ऐसा मानता हूँ कि एक सामान्य जिन्दगी जीने के लिए इनसान को रोटी कपड़ा और मकान के इलावा अगर किसी चीज़ की सबसे ज्यादा जरूरत होती है तो वो है शिक्षा, एड्यूकेशन आपके पास यदि धन है तो आप उसे गोल्ड में कनवर्ट कर सकते हैं धन हो या सोना दोनों के कम होने का या खो जाने का डर हो सकता है पर यही धन को अगर हम नॉलिज में कनवर्ट करते हैं तो वो कभी कम नहीं होगा और नहीं उसकी चोरी हो सकता है देखे जीवन में मुझे बहुत सी बातों ने प्रभावित किया है मेरे ये अनभव सुनने में शायद साधारन लगे पर इन में छिपा सार असरधारन है अनमोल है यदि मैं आप से पूछू कि सबसे शक्तिशाली व्यक्ति कौन है तो कोई कहेगा कि जिसके पास पावर है वेपन्स है शस्त है धन है किसी देश का राजा या किसी सलतनत का वारिस है मेरा इसा मानना है कि वेपन्स मनी किसी को पारफुल नहीं बनाते है या अगर बनाते भी हैं तो कुछ समय के लिए ही बना पते है दौलत आज होगी कल नहीं शस्त का ग्यान तभी तक काम आएगा जब तक वो शस्त चल सकता है अगर बनाते हैं तक वो शस्त का ग्यान कभी नहीं रुखता है नौलिज के निवर बी अबसुलीट शस्त कग्यान शस्त कग्यान से ज्यादा असरदार प्रभावशाली और शक्तशाली होता है अब देखिए एक राजा ने कितने राज्यों पर विजय प्राप्त की कौन कौन से शस्त्रों का इस्तमाल किया कितने सैनिक थे ये शायद आपको याद नो पर जीरो की खोच किस ने की बल्व का विश्वार किस ने किया राश्गान किस ने लिखा उथेलो मेकबेट की रचना किस ने की ये आपको जरूर याद रहेगा इतिहास गवा है कि एक राजा अपनी शक्ति के बल पर केवल वही तक पूजा जाता है जहां तक उसका सामराज्य पहला होता वो केवल अपनी प्रजा का प्रिय होता है पर अपने ज्यान की कीरती पहलाने वाले अलबर्ट आंस्टाइन विलियम शेक्सपियर रबिंद्र नाट्ट गोर सिर्फ अपनी जन्म भूमी में ही नहीं बलकि पूरे विश्व में पूजे जाते संपूर्ण मानव जाती के लिए वो पिर्णा स्त्रोध बनते इसलिए आप सबसे मेरा आगरे यही है कि सीखते रहे ग्यान का ध्यनी व्यक्ति हमेशा ही सम्मान और आदर योगि होता है क्योंकि ग्यान वो कबच है वो शील्ड है जो आपकी जीवन में आने वाली कठनाईयों से आपकी रक्षा करेगा फिर किसी भी शस्त की आपको आवशक्ता नहीं होता आवे सिन्य कर साथ, और आपको अर्यान नहीं होता